Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Beaches and Dunes के बारे में, जो कि Depositional Landforms का पार्ट है। हमने आपको इरोजनल Landforms के बारे में पिछले वीडियो में ही बता दिया था। हमारा एजेंट कौन है यहाँ पे? एजेंट है वेव्स और करंट्स। वेव्स और करंट्स जो हैं Landforms के एवोल्यूशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो वो वेव्स और करंट्स क्या करते हैं? इरोजन परफॉर्म करते हैं, इरोजन से लैंडफॉर्म बनते हैं, तो इरोजनल लैंडफॉर्म कहलाएंगे। जैसे क्लिफ्स के बारे में आपने पढ़ा, टेरेसेस, वेव का टेरेसेस के बारे में आपने पढ़ा, आपने देखा कि हाँ वो केव्स बनती हैं, केव्स के बाद में आर्चेस बनते हैं, स्टैक्स बनते हैं, वो सारा सब कुछ हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब हम Depositional Landforms को समझेंगे। तो Depositional Landforms में भी जैसे Beaches और Dunes जो हैं उनके बारे में इस वीडियो में पढ़ते हैं। Beaches नाम सुनते तो क्या ध्यान आता है सबसे पहले? गोवा, ठीक है। तो जो बीच बनते हैं ना, Beaches जो डेवलप होते हैं वो भी कैसे डेवलप होते हैं? वो डिपोजिशन के कारण होते हैं। वेव्स ने, करंट्स ने इरोजन किया, जो सारा मटेरियल इरोड किया उसे अपने साथ लेके तो घूमने से रहे वो, ठीक है। मतलब ऐसे तो नहीं वेव्स अपने साथ ले लेके घूमेगी कि हाँ ये हमने इरोड किया है। वेव्स क्या करेगी? उस पूरे मटेरियल को कहीं ना कहीं डिपॉजिट करेगी। तो जहां डिपॉजिट करेगी वहां अलग-अलग तरह के लैंडफॉर्म बनेंगे। तो जहां डिपॉजिट करेगी वहां Beaches बनेंगे, Dunes बनेंगे, ठीक है। तो beaches are characteristic of shoreline that are dominated by deposition but may occur as patches along even the rugged shores. ये लाइन को समझो, सिग्निफिकेंस समझो इसकी, इसके पीछे जो कहानी छुपी वो समझो। बीच आपको कहां देखने को मिलेंगे पता है? जहां पे शोरलाइन जो रहती है, मतलब कोस्टल एरिया जो है वो जहां पे डोमिनेटिंग फीचर्स किस चीज का रहेगा? डिपोजिशन का रहेगा। अब मैंने आपको दो तरह के कोस्ट समझाए थे, हाई रॉकी कोस्ट और लो सेडिमेंट्री कोस्ट। तो लो सेडिमेंट्री कोस्ट में डिपोजिशन क्या रहता है? डोमिनेट करता है। तो नॉर्मली Beaches आपको कहां देखने को मिलेंगे? लो सेडिमेंट्री कोस्ट पे, ठीक है। लो सेडिमेंट्री कोस्ट पे आपको Beaches देखने को मिलेंगे। बट बट ठीक है, बट क्या लिखा है? But may occur as patches along the rugged shores. Rugged shores मतलब क्या है? हाई रॉकी कोस्ट जो होगा, जहां पे टोपोग्राफी कैसी होती है? रफ होती है एकदम, ठीक है, क्लिफ्स होते हैं बहुत ज्यादा, स्टीप स्लोप्स होते हैं। तो वहां भी लेकिन कहीं कहीं आपको क्या देखने को मिल सकते हैं? पैचेस में, वहां पे आपको पैचेस में देखने को मिल सकते हैं एक तरह से क्या? Beaches, ठीक है। तो हाई रॉकी कोस्ट में कंटिन्यूस आपको ऐसी चेन नहीं देखने को मिलेगी बीच की, लेकिन आपको कहीं कहीं पैचेस में जहां इरोजन होकर डिपोजिशन हो गया है वहां पे आपको Beaches वहां भी देखने को मिल सकते हैं। फाइन। इनके फॉर्मेशन की अगर बात करें हम, फॉर्मेशन समझना, तो most of the sediment making up the beaches comes from land carried by the streams and rivers और फ्रॉम वेव इरोजन। तो दो तरीके हैं। अब ये बीच बना है तो ये बीच पे जो सैंड है, ये सेडिमेंट जो है कहां से आए होंगे? या तो वेव इरोजन के कारण। वेव इरोजन के कारण कैसे आ सकते हैं सर? मतलब वेव ने कहीं इरोजन किया होगा तो उससे जो सेडिमेंट्स आए होंगे वो सारे सेडिमेंट्स क्या है, वो सप्लाई ऑफ सेडिमेंट्स यहां पे डिपॉजिट हो गया है। आगे समझ में? या तो वेव इरोजन के कारण आया होगा, या फिर अगली चीज क्या है, sediments making up the beaches comes from लैंड कैरिड बाय स्ट्रीम्स, तो अब ये जो लैंड पार्ट था, ठीक है, तो इस लैंड पार्ट पे क्या देखेंगे आप कि यहां से जो रिवर्स होंगी तो रिवर्स अपने साथ वो जो स्ट्रीम से अपने साथ सेडिमेंट्स लाएगी, उन सेडिमेंट्स को यहां डिपॉजिट कर देगी, ठीक है। उन सेडिमेंट्स को जब डिपॉजिट कर देगी तो भी क्या बन जाएगा, तो भी बीच बन जाएगा। तो बीच के लिए जो सेडिमेंट्स है वो जमीन से भी आ सकते हैं, समुद्र से भी आ सकते हैं। तो वेव इरोजन के कारण भी और स्ट्रीम्स के कारण भी, दोनों जगह से जब सेडिमेंट्स आके डिपॉजिट होंगे लो सेडिमेंट्री कोस्ट पे, तब क्या बनेंगे, Beaches बनेंगे, ठीक है। Beaches आर टेम्पररी फीचर्स, ये पॉइंट जो है कंफ्यूज करता है बच्चों को। टेम्पररी फीचर क्यों लिख दिया सर आपने यहाँ पे? मैंने आपको स्टार्टिंग में जब वेव्स और करंट्स के बारे में पढ़ाया था तब समझाया था क्या कि वेव्स और करंट्स जो है, कोस्टल एरिया जो है, तो कोस्टल एरिया पे आपको क्या देखने को मिलता है, बहुत डायनामिक है, बहुत ज्यादा चेंजेस आते हैं, चेंजेस बहुत फास्ट आते हैं, ठीक है, क्योंकि वेव्स और करंट 24 आवर्स काम करती रहती है। तो यहां पे जो बीच आज दिख रहा है आपको जरूरी नहीं हमेशा रहे, कभी क्या होगा, कभी जैसे आप देख सकते हो कि किसी सीजन में सारा बीच क्या हो जाएगा, समुद्र खा जाएगा, मतलब जो डिपॉजिट किया था तो अपनी वेव्स के साथ वो वापस भी खींच के ले जा सकता है। आया ना समझ में? तो temporary feature, beaches are temporary features, ध्यान रखना इस चीज को। The sandy beach which appear so permanent may be reduced to a very narrow strip of coarse coarse pebbles in some other season. अब मान लो क्या ये कितना अच्छा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये तो परमानेंट ही रहेगा, लेकिन किसी सीजन में मान लो जैसे आ, क्या हो रहा है कि एक साल बहुत ज्यादा बारिश हुई है, सी लेवल, ऐसे तो बारिश से सी लेवल बढ़ता नहीं उतना ज्यादा, लेकिन वो वाला जो मानसून पीरियड रहेगा तब क्या होता है कि वेव्स ज्यादा अप्रोच करती है कोस्ट लाइन पे, ठीक है, तब क्या होगा कि तब वो पूरी सैंड को अपने साथ ले जाएगी और सिर्फ कुछ कोरस पेबल्स रह जाएंगे यहाँ पे। तो जो आपको परमानेंट दिख रहा था वो परमानेंट नहीं है, टेम्पररी रहते हैं Beaches, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो ये हमने क्या देख लिया है, फॉर्मेशन देख लिया, Beaches के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन देख ली है। अब आगे अगर बढ़ाते हैं इसी चीज को, तो Beaches जो रहते हैं किस चीज से बने थे, they are composed of sand particles. Sand particles तो रहेंगे, फाइन पार्टिकल्स जो रहते हैं जिसमें हम नंगे पैर चलना बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है, तो वो फाइन पार्टिकल्स तो रहेंगे ही। उसी के साथ साथ में आपको क्या देखने को मिलेंगे, यहाँ पे सिंगल सिंगल Beaches भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सिंगल Beaches क्या होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे सिंगल Beaches का मतलब ये होता है जहां पे ऐसे पेबल्स और कॉबल्स रहेंगे, ठीक है। तो beaches called shingle beaches contain excessively small pebbles and even cobbles. तो जरूरी नहीं कि हर जगह आपको सैंड ही सैंड मिले हर बीच पे, कुछ Beaches जो रहते हैं वहां पे इस तरह से आपको पेबल्स मिलेंगे। कॉबल्स क्या होता है पता है, पहले जमाने में आपने देखा होगा ना ऐसे रोड जो बनते थे तो उस पर स्क्वायर शेप में ऐसे पत्थर रहते थे, ठीक है, तो स्क्वायर शेप में जैसे जो थोड़े बड़े रिलेटिवली पत्थर जो रहते थे वो कॉबल्स कहलाते हैं। तो वो कॉबल्स पेबल्स एक बीच पे आपको देखने को मिलेंगे, तो उन बीच को क्या कहा जाएगा, ठीक है, सिंगल Beaches कहा जाएगा। और ये भी डिपॉजिट ही हुए हैं, समुद्र जो है, वेव्स जो है, तो वेव्स करंट्स के अपने अंदर से सारे ऐसे पेबल्स वगैरह को लाके डिपॉजिट कर देते हैं, ठीक है। तो ये भी डिपॉजिट, ये भी क्या है, एक तरह का Depositional लैंडफॉर्म ही है शिंगल Beaches भी। Just behind the beach the sand lifted and winnowed, ठीक है, from over the beach surface will be deposited as sand dunes. ये जो सैंड Dunes आया, अभी आप जब विंड के बारे में पढ़ोगे नेक्स्ट वीडियो में, तो उसमें जो सैंड ड्यून बन रहे हैं और यहां जो सैंड ड्यून बन रहे हैं दोनों अलग अलग है, ठीक है। तो दोनों अलग अलग सैंड ड्यून है, सैंड ड्यून को अच्छे से समझ लो। यहां जो सैंड ड्यून बन रही है वो क्यों बन रही है पता है कि आप जैसे देखोगे, अच्छा एक कंसेप्ट इंपॉर्टेंट समझा तो देखो, ये बीच हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, समुद्र हो गया आपका, ये समुद्र हो गया। अब क्या हो रहा है कि ये ये पूरा एक तरह से बीच वाला एरिया है, यहाँ पे लोग वही बैठे हैं, घूम रहे हैं, दौड़ लगा रहे हैं, लेटे हैं, यहाँ पे सब कुछ है बीच पे। इसके पीछे अगर जैसे आप देखोगे ना, तो just behind the beach the sand lifted and winnowed. Winnowed मतलब क्या होता है, विनोइंग करते हैं ना, जैसे अनाज की विनोइंग होती है, तो वैसे ही यहाँ पे क्या होता है कि हवाएं जब चलती है तो रेत को उड़ा के लाती है बीच की, बीच की जो सैंड है ये उड़ के जाएगी, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि पानी के साथ में कभी कभी पीछे धक जाती है। तो ऐसे आपको यहाँ पे एक रिज देखने को मिल जाएगी कंटिन्यूसली, ठीक है, सैंड यहाँ पे अपलिफ्टेड होगी। जैसे ये केस देखो, समुद्र ये यहाँ है, ठीक है, अब ये समुद्र के पास में इतना बीच हो गया, अब ये बीच के पीछे अगर आप देखोगे तो ये पूरी की पूरी सैंड यहाँ पे उड़ के आ गई, ऐसी डिपॉजिट हो गई, तो स्मॉल हिल लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे, उन्हें सैंड Dunes कहा जाता है। तो सैंड Dunes, ठीक है, ये from over the beach surface will deposit as sand dunes. Sand dunes forming long ridges parallel to the coastline are very common along low sedimentary coast. अब जो हाई रॉकी कोस्ट है वहां पे ऐसी सैंड Dunes देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जो लो सेडिमेंट्री कोस्ट है तो वहां पे आपको क्या देखने को मिल जाएगा कि ये समुद्र है, ठीक है, ये समुद्र, ये कोस्ट एरिया है, तो ये कोस्ट एरिया के, कोस्टल एरिया के पैरेलल पैरेलल, बीच के पैरेलल पैरेलल क्या है, ऐसी सैंड Dunes देखने को मिल जाएगी, जो कि रिलेटिवली छोटी छोटी हिल्स की तरह होती है, ठीक है। अब एक इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूं, ये Depositional Landforms है। एक Depositional Landforms क्या होता है, बैरियर बार्स होता है, अभी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और मैं वैसे बता चुका हूं आपको। बैरियर बार्स भी पैरेलल होता है कोस्टल रीजन के, लेकिन वो बैरियर बार कहां होता है, इनसाइड दी ओशियन, और ये जो सैंड Dunes होते हैं ये ओवर द लैंड होते हैं, ये चीज ध्यान रख लेना। सैंड Dunes कहां बनेंगे, ये सैंड Dunes है, तो सैंड Dunes भी पैरेलल है कोस्टल लाइन के, लेकिन वो लैंड सरफेस पे बनेंगे, और जब वही उस तरह की मिट्टी समुद्र के अंदर जमा होने लगेगी ना सैंड, तो वो क्या कहलाएगी, बैरियर बार कहलाएगी, ठीक है, ये डिफरेंस था, ध्यान रखना। चलो भैया, तो हमारा Beaches and Dunes वाला टॉपिक भी कंप्लीट हुआ। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट, सभी चैप्टर्स, सभी टॉपिक्स सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। ये सारे वीडियो लेक्चर्स आप खूब आराम से बेफिक्र होकर घर बैठे फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम और जो Depositional Landforms हैं, ठीक है, जो आप पढ़ चुके हो पहले, कौन कौन से बार्स और ये सब कुछ, एक बार फिर से आप टॉपिक में है तो रिपीट करने वाले हैं हम, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में वो सारा सब कुछ पढ़ते हैं। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.